मनी ट्रांसफ़र का सर्विसेज आपको सारे कंपनी में मिल जाती है, लेकिन आज हम बात करने वाले हैं ezeepay के बारे में, क्योंकि ezeepay में मनी ट्रांसफ़र का दो ऐसे ऑप्शन मिलता है जो सारी कंपनी में आपको नहीं मिल पाती है। अगर आप मनी ट्रांसफ़र का काम करते हैं, मनी ट्रांसफ़र में ज़्यादा ट्रांजैक्शन होती है, तो इस वीडियो को लगातार देखते रहिएगा क्योंकि आपको काफ़ी अच्छी बेनिफिट होने वाली है। ezeepay money transfer का दो ऐसे ऑप्शन आपको देती है जो सभी कंपनी में आपको नहीं मिलती है। पहला है आपको upi money transfer और दूसरा है आपको क्यूआर कोड के माध्यम से। फ्रेंड्स, सपोज करो कोई कस्टमर आपके पास आता है अकाउंट नंबर लेके, तो आप किसी भी पोर्टल से आप अकाउंट नंबर की मदद से उसके खाते में पैसे को ट्रांसफर कर सकते हैं। लेकिन कोई कस्टमर ऐसे आता है जो यूपीआई से पैसा लेना चाहता है, यूपीआई आईडी आपको बताता है, तो आप बेबस होके आप यूपीआई आईडी के माध्यम से पेमेंट नहीं कर पाते क्योंकि आपको ऑप्शन नहीं मिलती है। दूसरी, कोई कस्टमर आता है क्यूआर कोड का लेकर, बोलता है कि इस क्यूआर कोड को स्कैन करके आप मनी ट्रांसफर कर दो, तो आप क्यूआर कोड को भी स्कैन करके मनी ट्रांसफर नहीं कर पाते क्योंकि आपको ऑप्शन नहीं मिलती है। लेकिन ezeepay में दो ऑप्शन आपको मिलती है। ezeepay में मनी ट्रांसफर की ऐसे कई सारे ऑप्शन हैं जो सभी कंपनी में नॉर्मली होती है। अकाउंट नंबर से भी आप ट्रांसफर कर सकते हैं, लेकिन दो एक्स्ट्रा बेनिफिट आपको यहाँ पे मिलती है, दो एक्स्ट्रा ऑप्शन आपको मिलती है कि आप किसी भी कस्टमर का यूपीआई आईडी डालकर या फिर आप क्यूआर कोड को स्कैन करके आप पेमेंट कर सकते हैं। अब आप कहेंगे कि यूपीआई आईडी से तो पेमेंट हम फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम से भी कर सकते हैं, ये मुझे पता है, लेकिन आपको भी पता होगा कि फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम जो है बैंक अकाउंट लिंक के आधार पर चलता है, यानी कि उसमें आपका बैंक अकाउंट लिंक होती है और जो भी पैसे आप लेते हैं या जो भी पैसे आप ट्रांसफ़र करते हैं वो सारे आपके बैंक अकाउंट में हिट होती है। यानी कि जो भी ट्रांजैक्शन आप करते हैं, चाहे पैसा लिए हो या फिर आप पैसा किसी को भेजो हो, आपकी बैंक अकाउंट की जो स्टेटमेंट होती है उसमें आपका रिकॉर्ड होता है। और आपको ये भी पता होगा कि अपने अकाउंट से अगर आप ज़्यादा ट्रांजैक्शन करते हैं तो यहाँ पर आपको टैक्स भी पेमेंट करना पड़ता है। ज़्यादा लेन देन आप करेंगे तो टैक्स आपको पेमेंट करना पड़ता है। बाद में आपको पता चलेगा कि जितना हमने कमाया नहीं उससे ज़्यादा मुझे टैक्स भरना पड़ा। अब सपोज कीजिए कोई कस्टमर आपके पास आता है पाँच हज़ार रुपया कैश लेकर, वो बोलता है कि मुझे मनी ट्रांसफर करवाना है। पाँच हज़ार रुपया उसने आपको कैश दिया और आपने क्या किया, अपने अकाउंट से पाँच हज़ार रुपया ट्रांसफर कर दिया, जो उन्होंने अकाउंट नंबर दिया या फिर यूपीआई आईडी या फिर क्यूआर कोड जो भी आपको प्रोवाइड कराया, आपने पाँच हज़ार रुपया ट्रांसफर कर दिया। तो एक्चुअल में फ्रेंड्स ये जो पाँच हज़ार रुपया है, पाँच हज़ार रुपया आपका है ही नहीं। पाँच हज़ार रुपया आपको कस्टमर ने दिया, पाँच हज़ार रुपया आपने ट्रांसफर कर दिया, आपके पास बचा क्या? पाँच हज़ार रुपया वो कस्टमर का पैसा था, पाँच हज़ार रुपया आपका पैसा है ही नहीं। अब जब आपका पैसा है ही नहीं तो उस पैसे के लिए बार बार अपने अकाउंट में हिट क्यों कराना?
अपने अकाउंट में ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को रिकॉर्ड क्यों कराना, जो पैसा आपका है ही नहीं उसके लिए आपको टैक्स पेमेंट क्यों करना। तो ये सारी समस्या है। अगर आप इस चीज़ को समझ जाते हैं और मनी ट्रांसफ़र आप करते हैं तो आपको काफ़ी आसान हो जाएगा मनी ट्रांसफ़र का काम करने में, क्योंकि बहुत सारे लोग गलतियां कर देते हैं। अब अगर आप कहेंगे कि भाई जो कस्टमर मुझे पैसा देता है उसके बदले में कुछ हम कमीशन ले लेते हैं, तो कुछ कमीशन के चक्कर में आपको ज़्यादा नुकसान हो सकती है। क्योंकि अगर ezeepay की बात करें तो ezeepay में अकाउंट नंबर से आपका कोई मतलब नहीं होता है, क्योंकि ezeepay में एक वैलेट होता है। ezeepay कंपनी की तरफ से आपका एक वैलेट बनाकर दे दिया जाता है। तो जो भी आप कहीं से पैसे एक्सेप्ट करते हैं, चाहे क्यूआर कोड के माध्यम से पैसे एक्सेप्ट कर रहे हो तो भी ezeepay का वैलेट में जाता है। अगर आप किसी को पैसे ट्रांसफ़र कर रहे हो, मनी ट्रांसफ़र चाहे आप क्यूआर कोड के माध्यम से करें, यूपीआई के माध्यम से करें या फिर डायरेक्ट आप मनी ट्रांसफ़र करें, तो यहाँ पर आपका वैलेट में ही ट्रांजैक्शन होती है। वैलेट में पैसा आएगा, वैलेट से पैसा कटेगा। तो जो भी ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड होगी, ट्रांजैक्शन हिस्ट्री होगी, आपको वैलेट में शो करेगा। इससे आपका अकाउंट यानी कि बैंक अकाउंट से कोई भी लेना देना नहीं है, आपकी बैंक अकाउंट में कोई भी ट्रांजैक्शन हिस्ट्री शो नहीं होगा। तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन मिलता है आपको ezeepay में कि आप नॉर्मल मनी ट्रांसफर तो कर ही सकते हैं अकाउंट नंबर से, आप यहां पर किसी को यूपीआई आईडी या फिर क्यूआर कोड के माध्यम से भी पेमेंट कर सकते हैं और इसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है, क्योंकि इसमें अकाउंट से आपका कोई मतलब नहीं होगा। ezeepay में जो वैलेट आपका बनाया जाता है उसी वैलेट से आपका रिकॉर्ड होगा। में लॉगिन हो चुके हैं, ये हमारा डिस्ट्रीब्यूटर की आईडी है, इसलिए इसमें ज़्यादा जो ट्रांजैक्शन का ऑप्शन होता है वो नहीं दिख रहा है, पर यहाँ पे क्यूआर कोड और यूपीआई ट्रांसफर का ऑप्शन दिख रहा है। जैसे यहाँ पर आप देखेंगे तो यूपीआई क्यूआर कोड का ऑप्शन आपको मिल जाती है। अभी हम इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं एक एरर आता है कि आपका जो क्यूआर कोड की सर्विस है वो एक्टिव नहीं हो चुकी है। यहाँ पर आपको एक्टिव कराना पड़ेगा और कस्टमर केयर का नंबर भी आपको यहाँ पे शो हो जाता है। तो इसको एक्टिव जब आप करा लेते हैं तो क्यूआर कोड के माध्यम से आप पेमेंट को एक्सेप्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे फ्रेंड्स जो मैंने आपको बोला यूपीआई ट्रांसफ़र, यहाँ पे यूपीआई ट्रांसफ़र का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर आप यूपीआई एड्रेस डालेंगे, जो भी होता है, फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम, किसी का भी यूपीआई आईडी यहाँ पर डाल सकते हैं। नाम यहाँ पे डालेंगे, मोबाइल नंबर डालेंगे और प्रोसीड ट्रांसफ़र का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद जितना मनी ट्रांसफ़र करना है यहाँ पर अमाउंट डालेंगे और ट्रांसफ़र नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो इजीली जो है उनके खाते में यानी कि उनकी यूपीआई आईडी में पैसे ट्रांसफर हो जाएगा। अब यहाँ पर एक्स्ट्रा ऑप्शन आपको मिलता है scan any QR code. Friends मैं बता दूं कि शायद ही किसी कंपनी में आपको स्कैन करके पेमेंट करने का ऑप्शन आपको मिलता होगा। यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे तो किसी भी फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम का किसी भी क्यूआर कोड को यहाँ पर स्कैन आप करके इजीली पेमेंट कर सकते हैं। इस तरह से स्कैन करने के बाद यहाँ पर यूपीआई आईडी ऑटोमेटिकली आ जाएगा, नाम आ जाएगा, यहाँ पे मोबाइल नंबर डालेंगे और प्रोसीड ट्रांसफर करके आप पेमेंट को ट्रांसफर कर पाएंगे। क्यूआर कोड सर्विस को एक्टिव कराना पड़ता है, आपकी आईडी में पहले से एक्टिव नहीं होता है तो आप चाहें तो कस्टमर केयर को भी कॉल करके एक्टिव करा सकते हैं और अगर आप चाहें तो हमसे भी एक्टिव करा सकते हैं। चाहे आईडी आपने कहीं से भी लिया हो, कंपनी से लिया हो या फिर किसी भी डिस्ट्रीब्यूटर से लिया हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। आप मुझसे चाहें तो क्यूआर कोड सर्विस को एक्टिव करा सकते हैं। तो बस इस वीडियो के माध्यम से मुझे यही कहना था कि आप नॉर्मली मनी ट्रांसफर तो कर ही सकते हैं, पर ezeepay में आपको दो एक्स्ट्रा मेथड मिलता है, यूपीआई के माध्यम से पेमेंट करना या फिर किसी भी क्यूआर कोड को स्कैन करके पेमेंट करना। और मैं बता दूं कि ezeepay अभी काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है। अगर आप चाहें तो ezeepay में रिटेलर या डिस्ट्रीब्यूटर बनकर काम कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी सर्विसेज इसके अंदर आपको मिल रही है। साथ ही साथ फ्रेंड्स इसमें आपको काफ़ी अच्छी सपोर्ट भी मिल जाती है। और अगर रिटेलर आईडी की बात करें तो मात्र आपको फिफ्टी वन रुपीज़ में मिल जाता है। आप चाहें तो डेमो के रूप में भी फिफ्टी वन रुपीज़ लगाकर आप यूज कर सकते हैं। अगर सर्विसेज आपको अच्छी लगती है तो आप काम करें, अगर सर्विसेज आपको अच्छी नहीं लगती है, सपोर्ट आपको अच्छा नहीं मिलता तो आप ना करें। आप चाहें तो रिटेलर आईडी, डिस्ट्रीब्यूटर आईडी हमसे ले सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा, आप संपर्क कर सकते हैं।